Hello welcome back friends, easy math के यूट्यूब चैनल में पुनः एक बार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में मैं आपको कुछ एकदम नीट एंड क्लीन शब्दों में बताना चाहता हूं, एकदम क्लैरिटी और अपना यूट्यूब चैनल की तरफ से बताना चाहता हूं कि जो अभ्यर्थी रोजगार पंजीयन को लेकर चिंतित हैं, रोजगार पंजीयन जो कि जिला कार्यालय में होता है, ठीक है, उस रोजगार पंजीयन को लेकर चिंतित हैं, उनको मैं ये बताना चाहता हूं कि रोजगार पंजीयन की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन बहुत से साथी डरे हुए हैं कि अभी रोजगार पंजीयन को जमा करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा। इसका कारण ये है कि भाई ये सरगुजा के द्वारा जो प्रपत्र जारी किया गया है सरगुजा संभाग के द्वारा वर्ग दो के लिए, इसमें प्रपत्र कुछ विशिष्ट प्रकार का है, ठीक है। जो मतलब यह है कि जो बिलासपुर में जो प्रपत्र वेरिफिकेशन प्रपत्र जारी किया गया है सत्यापन प्रपत्र के लिए, उसमें जो लिखना है आप लोग को वो कुछ दूसरा है, सरगुजा में जारी किया गया है वो कुछ दूसरा है। तो थोड़ा सा इस तरह से संभाग वाइज इसको थोड़ा अलग अलग किया गया है, मतलब कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंस है, है ना, कोई खास डिफरेंस नहीं है। तो इसमें एक पॉइंट पूछा गया है, जैसे कि एक से यहाँ पर जाएंगे तेरह नंबर, उसके बाद जब यहाँ चौदह नंबर पर आएंगे तो यहाँ पर लिखा है देखिए रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन, ठीक है। ये देखिए रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन, यहाँ पंजीयन क्रमांक और उसकी वैधता जहां तक है वहां तक तो यहाँ लिखना है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आय प्रमाण पत्र को पूछा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं कि आय प्रमाण पत्र अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमिलेयर हेतु, और यहाँ पर उसका क्रमांक और जारी दिनांक पूछा गया है। तो इन दो चीजों को मैं बहुत अच्छे से आपको बताने वाला हूं और इस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं उस पत्र को दिखाता हूं आपको जहां पर डॉक्यूमेंट क्या-क्या लगेगा उसको बताया गया है। ओके, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे शिक्षक का अभिलेख सत्यापन प्रपत्र भरे जाने संबंधी निर्देश। इस निर्देश को आप बड़े ध्यान से पढ़िए, हालांकि मैं इसके पहले मैं इस पर वीडियो बना चुका हूं। यहां पर कहीं भी नहीं लिखा है कि भैया आपको पंजीयन लेकर जाना आना पड़ेगा, ठीक है। हो सकता है मेरे पास जो डॉक्यूमेंट आया है यहाँ पर शिक्षक का अभिलेख सत्यापन पत्र भरे जाने संबंधी निर्देश, इसमें तो नहीं लिखा है, लेकिन हो सकता है कि यहाँ और कोई पेज हो सकता है। उन्नीस नंबर तक है यहाँ पर, ठीक है। हो सकता है कोई और अन्य पेज होगा तो उसमें दिया होगा तो पता नहीं, लेकिन मैं इसको पूरे दावे के साथ कहता हूं कि पंजीयन जो है, पंजीयन आपको शिक्षक भर्ती में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। उदाहरण के लिए आप बिलासपुर संभाग का पत्र देख सकते हैं, शक्ति का जो वेरिफिकेशन लेटर आया हुआ है वो सहायक शिक्षक के लिए उसको देख सकते हैं, रायगढ़ के लिए जो लिस्ट जारी किया गया था उसको देख सकते हैं, ठीक है, व्याख्याता वर्ग अभी सबका वेरिफिकेशन हो सकता है, उसका लेटर देख सकते हैं। कहीं भी पंजीयन को लेकर कोई नियम नहीं यहाँ पर लिखा गया है ना बनाया गया है। लेकिन ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का हम यहाँ जो बात कर रहे हैं चौदह नंबर पर, ठीक है, इस पर बात की गई है। और यहाँ पर एक बात और मैं बता देता हूँ कि ये जो स्टार मार्क लगा हुआ है आपको यहाँ पर, स्टार मार्क यह है, इसका मतलब यह है कि इसको आपको जमा करना अनिवार्य है, ठीक है। लेकिन इस पर कोई यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि तारांकित प्रमाण पत्रों के स्वप्रमाणित छाया प्रति उपरोक्त क्रमानुसार संलग्न करें, इस सत्यापन पर, पर प्रत्येक पृष्ठ पर हस्ताक्षर, ये तो ठीक है। तो यहाँ जो तारांकित है उसको आपको जमा करना ही पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि आप रोजगार पंजीयन वाला जो अभी मैं आपको दिखाया चौदह नंबर पर, इसको भी जमा करना पड़ेगा। लेकिन अगर हो सकता है आपने रोजगार पंजीयन नहीं कराया है या फिर आपका रोजगार पंजीयन एक्सपायर हो गया है, तो स्थिति में आपको क्या करना है, ओके। तो मैं आपको बता देता हूं कि रोजगार पंजीयन की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। ये हो सकता है अधिकारियों को जानकारी नहीं है या फिर हो सकता है कोई और दूसरा इशू होगा, तो I don't know. लेकिन मैं इसको अच्छे तरह से जान रहा हूँ। पिछले साल भी मैं इस पर वीडियो बनाया था, इस बार भी वीडियो बना रहा हूँ। और आप दूसरे जो भर्ती आए हुए हैं उस पर भी कोर्ट केस लगा हुआ था, अभ्यर्थी लोग केस जीत चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, हाई कोर्ट का आदेश है कि रोजगार पंजीयन का जो जरूरत है उसको नौकरी के लिए अनिवार्य योग्यता नहीं माना जा सकता इसको, ठीक है। लेकिन भी पता नहीं क्यों बार बार इसको इंक्लूड कर दिया जाता है, I don't know whatever the reason. लेकिन ये जरूरत जरूरी नहीं है। लेकिन अगर विभाग के द्वारा अगर आपने इसको नहीं डाला है, ठीक है, और इसको इसके चलते आपको अपात्र किया जाएगा, तो आप एक ज्ञापन दीजिए लिखित में और उसका एक प्रति लीजिए, ठीक है। और फिर भी से आपकी बात नहीं सुनी जाती है तो आप हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। लेकिन मैं इसको पूरे दावे के साथ कहता हूं कि इसके चलते आपको अपात्र नहीं किया जाएगा, एकदम हंड्रेड परसेंट। तो इसके लिए बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। एक बात है घबराने की आवश्यकता यहाँ पे है कि जो आय प्रमाण पत्र यहाँ पर मांगा है, ठीक है, यहाँ पर आय प्रमाण पत्र की बात की गई है नॉन क्रीमी लेयर वालों को, तो इसको आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। जो अन्य पिछड़ा वर्ग किस के कैटेगरी से जो बिलोंग करते हैं वो वो साथ ही इसको थोड़ा ध्यान दें और इसको बखूबी बनवा लें, ठीक है। जो नॉन क्रीमी लेयर के दायरे में आते हैं वो लोग इसको बनवा लें जल्दी से जल्दी। पिछले तीन साल के अंतर्गत का बोला गया है, मैं आपको लेटर भी दिखाता हूं। ये देखिए यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन सा नंबर, बारहवें नंबर का है। अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर के अभ्यर्थियों को विगत तीन वर्षों के भीतर तहसीलदार द्वारा अथवा विभागीय प्राधिकारी द्वारा जारी वार्षिक आय प्रमाण पत्र संलग्न करना अनिवार्य है। तो ये संलग्न करना पड़ेगा आय प्रमाण पत्र, ठीक है। हालांकि इसको पहले जानकारी नहीं दिया गया था, जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आया था उसमें, तो ये आप बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी का डेट वाला भी चलेगा ऐसा बताया जा रहा है, ठीक है। हालांकि ये व्याख्याता में नहीं पूछा गया है अभी, ठीक है, लेकिन आपके लेटर में अगर आता है तो चाहे व्याख्याता का हो, वर्ग दो का हो, वर्ग तीन का हो, नॉन क्रीमीलेयर वाले हैं तो दो चार दिन में जाके, पाँच दिन में जाके किसी भी तरह से बढ़िया से बनवा लीजिए, तहसीलदार कार्यालय में बन जाएगा, ठीक है। तो कोई और बड़ी और कोई डाउट तो I think नहीं होना चाहिए। फिर भी से किसी तरह का कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पंजीयन के रिगार्डिंग आप घबराइए मत, उसके चलते आपको अपात्र नहीं किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट। हो सकता है अभी देखिए ऐसा भी है, ये सरगुजा का है, अभी कैंसिल किया गया है सरगुजा का वेरिफिकेशन, चाहे वर्ग दो का हो चाहे वर्ग तीन का हो, सबको कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। वर्ग सरगुजा संभाग की बात कर रहा हूं। अब हो सकता है जो नया गाइडलाइन, जो नया इन लोगों को बनेगा, कमेटी बैठक बैठक करके जो नया इन लोग बताएंगे, वेरिफिकेशन के डेट लेटर जारी करेंगे, हो सकता है उसमें कोई दूसरा ही आ जाए। अभी तो ये संभावित बात कर रहे हैं ना, ये कैंसिल हो चुका है, ठीक है ना। तो अभी तो हम कैंसिलेशन पर बात कर रहे हैं, हो सकता है कोई नया चीज़ आए उसमें, हो सकता है ये जो आप देख रहे हैं ओबीसी वाले इसको भी हटा दे, और ये आप हमने देखा कि अभी रोजगार पंजीयन का जो कॉलम दिख रहा था उसको भी हटा दे। क्या गारंटी है, हम कुछ कुछ थोड़ी नहीं बोल सकते हैं। जब तक नया चीज़ अभी आ नहीं जाता है तब तो बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आय वाला को मांगा जा सकता है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय जोहार। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछिए।